नमस्कार दोस्तों मैं प्रेंश कुमार स्वागित कर्टा हूं एक पर फिर से आप सबके अपने चैनल क्रिप्टो किंग प्रेंश के उपफर दोस्तों वीडियो में आगे वरहेंगे उससे पहले आप सबको बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे कि आज हम आप सबकी वज़ा से गोल्ड रेंग को एचीव कर लिया है और इतने कम समय में आज अगर देखेंगे तो एरांड दो से धाई महिने हुए हैं इस प्रजेक्ट को करते हुए और आप सब के बीच लाते हुए तो इतने कम समय में इतनी बड़ी एचिवमेंट देने के लिए मैं प्रें कर से आप सबको लाता रहूं और आप सब अपना दुलार प्यार बरसाते रहें दोस्तों आज मैं गोल्ड रेंग को एचीव कर चुका हूं बहुत ही कम समय में और हमारे साथ कई सारे लीडर जो है आज कोई सिल्वर कोई कोई ब्रोंज सभी के सभी कर चुके हमारे डाउन म फिर से बहुत लोगों का डिमांड था वैसे तो मैंने इसके उपर अल्रेडी वीडियो बना चुका था लेकिन आप जानते ही है बहुत लोगों का डिमांड आ रहा था और बहुत लोग यह कह रहे थे कि सर ड्रीम कम टूरू प्रजेक्ट के ऊपर एक बार फिर से नए तरी यह नए जो आप कर रहे हैं जो कि अज आता है कि हमेसा कहता हूं मैं za bicycle काистu व्यूसित कर रहे हैं और विदियो में देहेंगे स्टाट करते हैं हम project के उपर presentation तो अपर देख लिए मैं अभी मैं को एक्सिहींव कर चुका हूँ यहां पर मैंने अपने स्क्रीन सॉट ले चिका है अब यहां पर देखिए मेरा ही है प्रिंस उपर में लिखा हुआ है ऐसा आप समझे मैं गोल्ड रैंक एचीव कर गया हूं और बहुत जल्द अगले सब्सक्राइब मैं प्लेटिनम रैंक मुझे ऐसा उमीद है कि मैं कर करके office visit करके company founder से face-to-face बात करके आये हैं इस में आपको बता रहे हैं company कहां से पैसा दे रही है company कहां से पैसा को generate कर रही है या generate ना कर करे यह कि चैसे rotate तो नहीं कर रहा है क्योंकि देखिए आप सब जानते हैं वह मैं खुद एक negative इनसान हूं ओके लॉंग ट्रम का पॉर्जेक्ट है मैं फिर से बोल दिया तो अगर हम बात करें इसकी तो दोस्तों यह दुबाई की कमपणी है और अगर हम इसकी बात करें तो एड्रेस में इसका जो एड्रेस है बहुत ही पॉपुलर जगा आप ने नाम सुना होगा या जो लोग बहुत ही पॉपुलर जगह है फ्यूचर म्यूजियम फ्यूचर म्यूजियम के जस्ट सामने अगर आप देखेंगे तो लटीफा टावर है जिसमें से 19 फ्लॉर कंपनी का ऑफिस है चलिए हम बात करते हैं यहां पर कंपनी सबसे पहले अपना एक इंकम डिस्क्लेमर दिया ह है जिसको आप यहां पर देख लिएगा अगर हम बात करें दोस्तों तो कंपनी का फांडर वह है अधनान एहमेद एंड असीम जमिल बहुत ही तैलेंटेट परसन है मैंने इन दोनों से परसनली कई बार मैंने तो अपने टीम के अंदर बहुत लोगों को मीट भी करवा चु कर सकते हैं और आप वहां पर डिरेक्टली जो आपके मन में डाउट हो सवाल हो क्वेस्टन और से कर सकते हैं मैंने अभी तक दो बार लोगों को इनके साथ मिटिंग कर वा चुका हूं मैं अपने टीम के और सभी लोग सटिस्वाइड है और बहुत बहुत तेजी से काम चल मैं ही पता था कि इस लिवल का हम लोग काम कर पाएंगे लेकिन आज अगर हम देखें तो भाइब मैं जहां पर सोचा था ना उस सोच से आगे का काम चल रहा है ठीक है तो दोस्तों आप सब के पास एक अच्छा पर्चुनिटी है मैं खुद कह रहा हूं और इसको आप का मैनेजमेंट है जिसको आप यहां पर देख सकते हैं अगर मैं बात करूं तो दोस्तों मैं जब वहां गया था तो मैंने इन सब से मिल के आया हूं ठीक है क्योंकि यह वैसी कंपनी नहीं है जो अभी कि अगर देखा जाए तो 99.99% अगर कंपनी के हम बात करेंगे तो उसक कुछ नहीं उता है फिजिकली कभी वह एक्जिस्टीनहीं करता है लेकिन अगर इसके हम बात करें दोस्तों तो यह आज आने से अज это हैज़ साल पहले से यह वहां पर इसका फिजिकल ऑफिस है जिसके बारे में आप गूगल पर जाकर के पता कर सकते हैं दोस्तों अगर बा अदमी और सब कंपनी को कहीं मिल चुरम कर रहे हैं कंपनी के अंदर और और जो देखवाल रहना खाना पीना यह सारी कंपणी के तरफ से दिया जाता है ठीक है क्योंकि मैं यह सब इसलिए बता रहा हूं कि इनसे बातचीत हो चुकि अगर बात करें दोस्तों कंपणी की ऑफिस की तो मैंने पहले भी बताया है कि इसका जो है आयरलेंड के अंदर दूसर आज से कुछ साल पहले की अगर बात करेंगे तो दूबाई आज जितना विक्सित। है पहले नहीं था लेकिन अभी की अगर बात करेंगे तो दूबाई की कंपणी thereafter कंठी से जाना बहुत ही सरन होता है compared to other country आप दूबाई असानी से जा सकते हैं उतना ही सकते हैं ज्क्रया करके वह भी वीजिट कर सकते हैं ठीक है चलिए नेक्ट की अगर हम बात करें दोस्तों तो जो अभी सबसे बड़ी चीज होती है किसी कंपनी या किसी और्गिनिजेशन को लंबे चलने के लिए उसका जो बैक बॉन जिसको कहते हैं अगर कोई इस टाप की प्रोजेक्ट है या तो ट्रेंदिंग या माइनिंग यही दो चीज़ कहा जाता है लेकिन अगर कंपनी की बात करेंगे तो दोस्तों इतने प्रोजेक्ट अभी कंपनी का लाइब हो चुका जिसमें सबसे पहला है डीसीट नेटवर्क की अगर हम बात करेंगे तो यही जो अब यह प्लान है वो ठीक है पहला जो है वो DCT network है दूसरा है इसका education platform ओके dream come true education platform इसका live हो चुका है तिसरी अगर हम बात करेंगे तो यह है जैनेक्स token जैनेक्स token अभी आप जाए जाने के बाद आप Google पर सर्च किजिए सिर्फ जैनेक्स token बेट 20 के ऊपर बनाया गया है और इसके बारे में अगर हम बात करें तो यह बहुत retail के ऊपर लिश्टेश सबसे पहला अगर हम बात करें तो यह Comics है क्र लिश्टेट है क्यों इसका क्वाइन है उसका कि सब कर सकते हैंस 제가 अगर मैं उन सभी चीज़ों को आपको बताना स्टार्ट करूं तो काफी समय लग सकता है इसलिए मैं चाहता हूं कि आप लोग जा करके उसको आप थोड़ा सा रिशर्ट करें अगर हम बात करें दोस्तों यहां पर चौथी चीज़ निकल के आती है वह है पर्क डॉट गिफ् सब्सक्राइब करेंगे तो मैं खुद हूं मैंने इसके प्लेटफॉर्म से जो है अभी एक मैंने फोन ओडर किया था रहा होगा जिसको मैंने मंगाया था और इसका फूल डीटेल चाहते है फूल डीटेल वीडियो अगर आप चाहते हैं तो जाए यूटूब चैनल के उप जाकर के उसको आप देख सकते हैं तो यहां पे इसका e-commerce platform है अगर हम इसकी बात करेंगे दोस्तों इसके e-commerce platform के उपर मैंने डीटेल में वीडियो बनाया है कैसे shopping करना है कहां पर आप किस किस country के अंदर कर सकते हैं वे सारे चीज़ मैंने बताया वीडिए के description में उस वीड कर सकते हैं और मैंने इसका जीता जागता हुधारन मैं कुद हूं मैंने यहां से फोन मंग आया इसका जो है आप नहीं जानते होगे उनको मैं बता देना चाहता हूं चैरिटी के अंदर क्या होता है कि जैसे अभी आपने एक देखा होगा इंपक्ट गुरुवा जहां पर आपको बहुत तरह क्याइट आती है और अगर इक्षा होता है तो आप उसके अंदर कुछ डोनेट जडिया है चैरिटी दोस्तों तो यहां पर इतने प्लेटफॉर्म जो है इसका यह भी लाइब हो चुका है अगर हम बात करें तो यहां पर एक ग्जांपल दिया हुआ है विटकोईन को वह इसलिए है क्योंकि यहां पर कंपनी का भी एक विटकोईन जैसा कोईन है जिसका जैने क्स जैने क्स जैने क्स की अगर हम बात करें दोस्तों तो जैनेक्स अभी जो है राउंट अगर हम बात करें तो इसने अभी हाइस्ट हाइज जो है 0.5 0.5 डॉलर अभी हाइस्ट हाई लगा चुका है अगर हम ट्रेड की बात करें तो ट्रेड राउंड फिगर जो है 0.3 से 0.4 डॉलर के बीच यह ट्रेड करता है अगर हम बात करें यहां तो सबसे पहले आपको यह कौइन मार्केट कैप के उपर आप देख सकते हैं कौइन मार्केट के उपर यह दूसरी अगर बात करें दूसरी है क्वाइन बेस के उपर हैं अपagon该 सकते हैं तो सबीसरी है एक पबिलिक एक्सटेंज तो वो एक public exchange है जैसे बाइनांस है इस परकार का वो एक्सचेंज है तो वहाँ पर यह भी coin लिस्टेड है GenX USDT के pair में trade हो रही है जहां से आप buy sell करके trading के माध्यम से भी आप जरूरी नहीं कि company में पैसा लगाओं ही यह कर लो यह कर लो नहीं आपकी मर्जी आप मेरा क्वाइन लेना चाहो तो ले सकते हो वाकि जब अरदस्ती नहीं है आपको जो income होगी वो USGT के form में होगी बस यह payment solution के लिए जैसे deposit और विड्रॉल यह GenX के माध्यम से देती है जिससे क्या होता है यह GenX के माध्यम से इसका earning होता है मैं एक example से बताओं कि क्वाइन से यह कैसे कमाता है ठीक है तो देखिए सबसे पहला बहुत सरा company तो आपने देखा होगा जो directly कहता है कि मैं क्वाइन से mining करके कमाता हूँ लेकिन अपनी जो dream come true है मैं ऐसे से तो बहुत इसे बड़े बरे ब्रांड के साथ इसका affiliate है और आप जानते हैं कि अगर आप किसी भी ब्रांड का या प्रोडक्ट को आप सेल करवाते हैं तो वहां पर आपकी कमीशन बनती है तो इसी परकार से इसने यह अपना e-commerce platform से आप इसके shopping करते हैं तो इसका कमाई होता है दूसर है जैनेक्स और जब आप जैनेक्स टोकिन को बाई करोगे सेल करोगे तो दोस्त वहां पे कुछ क्वांटिटी में फीज जो करती है वो कहां जाती है कंपनी के पास इसके आउनर के पास जाएगा तो इस परकार से जो है आप e-commerce platform के माद्दें से शॉपिंग कर सकते हैं तो आपको फिजिकली अभी दिख रहा है यह पांच है अपकमिंग के अंदर बहुत सारी है और यहां पी अगर हम बात करें चलिए आगे हम बढ़ते हैं और यहां पी अगर हम बात करें दोस्तों तो जैनेक्स की फीचर की तो आप इस कोईन का उप्योग पेमेंट में बाले ट इसा नहीं है यह ट्रेड करता है ऊपर नीचे करते रहता है मैंने क्या बोला 0.3 चांट से लेकर के 3 चांट के बीज में तो आप अगर तो इस परकार से भी आप कर सकते हैं कोई जबरदस्ती नहीं है अगर हम बात करें तो यहां पर इसको आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर अपनी कंपनी जो इसका इक कोमर्स प्लेटफॉर्म है इसके उपर 21000 से ज्यादा प्रोड़क्ट है सर्विस है जो वर्ल्ड लेबल पर काम कर रहा है ठीक है मतलब आप जितने भी बरे बरे ब्रांड की नाम जानते हैं ना उस सब ही आपको इसके इसके साथ इसका पाटनर्सिफ है या एफलीएटेड है इस कंपनी से ठीक है और जाकर कि आप उसको चेक कर सकते हैं अगर यहां पर बात करेंगे तो सौपिंग इसके जैनेक्स यह कंपनी का जो मेन इंटेंशन है वह कम्यूनिटी को डेवलब करना ठीक है अगर मैं एक एक जामपल को लेकर के चलू तो जब शुरुवात के अंदर अंबानी भी यह आपने आपके पास जीओ लेकर के तो उन्होंने क्या कहा था कि भाई ऐसा करो मेरा सीम खरीद लो और क्यों कि उनका मेन इंटेंशन यही था उसका मेन इंटेंशन था कि भाई में अभी कम्यूनिटी डेवलब करना है मुझे कस्टमर बनाना है जब उसके पास कस्टमर हो गया तो जाहिड सी बात है अब आपका नीड हो चुका है आप एक दिन अगर रिचार्ट नहीं करवाओ कि आप इसके प्लेटफॉर्म को देखो जानू समझो सीखो और सौप करो इसके कौई को जानू बडवाइड लेवल पर जब इसको जानना है स्टार्ट करतेगा तो सोचके देखिए कंपनी एक दिन के अंदर इसका कितना बड़ा इंकम होगा सोचके देखिए बहुत को आप समझे ठीक है चलिए हम आके बढ़ते हैं और हम नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी जो है जो मैंने बताया कि एजुकेशन देती है यहाँ पर प्रोड़क्ट बेस जैसे कंपनिया जैसी काम करती है उस परकार से काम कर रही है ठीक है यहाँ पर रही है और वही नहीं दे रही है रिवार्ड दे रही है तो इस चीज को आप समझें यहाँ पर आप जो पैकेज को आपको पिर से जो आपका इनवेस्मेंट अमांट उसको वापस नहीं किया जाता है उससे आप प्रोड़क्ट को खरीद लिए उस पर आपको सर्विस मिलती है सरविस के बाद आपको रिवार्ड मिलती है और जो आपको मिल सकेए वही मिलेगा तो एगर हम बात करें लिए सबसे पहले ह mean जैसे ही आपके सामने लेकर सकते हैं इंटरमीडियेट के अगर हम बात करें के तो नाइन हंड्र से लेकर के और साथ हजाष डॉलर तक जो है यहां पे इंटरमीडियेट के अगर बात करें तो 10,000 टॉलर से लेके 50,000 टॉलर तक का investment है उसके बाद अगर हम बात करें तो यहां एक चीज लिखा हुआ है BP, BP का मतलब क्या होता है दोस्तों और PA का मतलब क्या है company ने एक symbol के लिए अपनी एक अलग पहचान के लिए इसने एक नाम दिया है PA, PA का मतलब हुआ personal asset और 1 PA is equal to होता है दोस्तों, 1 PA is equal to $1 और जो इसका BP है एक तर्म लिखा हुआ है अगर BP की बात करेंगे तो 1 BP is equal to क्या होता है 5 USDT तो आप इस चीज के अंदर confused ना हो तो हम यहां पे अगर हम बात करें भाई तो यहां पे अगर आप देख सकते हैं यहां पे एक चीज दिखा हुआ है जो आप जो भी आप package ले सकते हैं जो आपकी मन हो उसको आपने ले लिया तो उस package के ऊपर आपका जो duration है जो आपको तक return मिलता है जो भी return मिलेगी 200 तक मिलेगी या आप पांच गुना तक earn कर सकते हैं पांच गुना से ज्यादा नहीं कर सकते हैं कैपिंग लगा हुआ है चलिए हम आगे बढ़ते हैं यहां पर बात करें दोस्तों तो आपको यहां पर daily leverage की अगर हम बात करें तो जो आपका जो भी package है आप कोई भी ले सकते हैं यहां पे के जैसे यह beginner है intermediate है एडवांस है तीन तरह का package है आप इसमें से किसी को भी लेते हैं सब के ऊपर company आपको सेम ही profit देने वाली है company किसी भी परकार का वेदभाव नहीं कर रही है बहुत सारा company आपने देखा होगा जिसके अंदर profit आपको किसी भी package को आप लेते हैं मिलना सेम ही है ज्यादा कम नहीं मिलेगा ओके से मिलना है चोटे package हो बड़े package हो यह डिपेंड नहीं करता है अगर हम बात करें यहां पे तो दोस्तों यहां पे जो आपको return मिलने वाली है वह up to 3% तक यह daily leverage है मैं return नहीं बोल सकता हूं इसको यह daily leverage है इसको अधर language में आप dividend कह सकते हैं या आप dividend के बदले आप यह कह सकते हैं कि इसको आप यह भी कह सकते हैं हिस्सेदारी ठीक है हिस्सेदारी आपको यहां पे मिलती है वह up to 3% तक जो company का जितने भी परकार का मैंने source of income आपको दिखाया ठीक है उस सभी से जो daily का इसका earning होगा उस earning का आपको percentage यहां पे आपको up to 3% का मतलब है कि भाई सभी source of income को मिला कर के company का जो भी income daily का होगा ठीक है उस हिसाब से आपके investment के उपर जो आपका हिस्सा होगा वह आपको मिलेगा और वह कितना मिल सकता है तो भाई किसी दिन 1% मिल सकता है किसी दिन 2% मि दोस्तों मैं practically अगर हम बात करूं तो मैंने देखा जो है वह अभी तक जो मैंने एब्जॉर्ब किया है वह 1.67% से लेकर के और धाई परसेंट तक मैंने maximum दीन का profit देखा है नॉर्माली 2% के इर्दगीर्द जो है यह गूमते रहता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पे अब देखिए ऐसा क्यों है यह कह रही है कि मैं जो आपको रिटन दूँगा वह आपके investment amount के 75% के उपर दूँगा मतलब अगर आप 100 डोलर investment किया है तो जो company आपको 2% दे रही है तीन परसेंट दे रही है जो भी दे रही है वह आपको 100 के उपर ना देखे आपको 75% के उप देखेंगे तो इसके logic जो है वो clear है बहुत सारा company आपने life में देखा होगा दोस्तो हर एक company आपनी plan के अंदर अपने आपको community को develop करने के लिए जो है कही ने कहीं वह networking के अंदर बाटती है बाटती है लेकिन इस plan के अंदर बाटती यह भी है लेकिन over commitment जिसको कहते है ना over commitment नहीं कर रही है बाटती है लेकिन वह क्या कहते है कि मैं आपके investment amount के उपर दूँगा लेकिन यह over commitment नहीं करता है अब इसके पीछे का region यह है कि जब आप investment करते है तो आपका 25% जो fund है वो team के अंदर बढ़ जाता है आपके उपर वाले में चला जाता है तो भाई company के पास ज पर ही मैं आपको return दूँगा जो बात ऐसे clear अगर आपकी मर्च यह तो करो नहीं तो मुझे कोई जरूरत नहीं है ठीक है यह चीज़ है नहीं तो अगर ऐसा होता तो भाई आज market के अंदर ऐसा प्लान आपको नहीं सुने भी नहीं होंगे कि ऐसा हो होता है ठीक है लेकिन य यह ऐसा है यह जबर्दस्ती नहीं करा इसका कोई intention नहीं तो यह भी कहते था कि भाई मैं इतना बाट दे रहा हूं पिर भी आपको total amount के उपर मिलेगा लेकिन नहीं company को खुद यह इसका खुद देखिए इससे बात चीट हुआ तो इसका को intention ही नहीं है कि मुझे भागना है या मार्केट से पैसा उठाना है परसनाली जी मैं बात किया था तो यह चीज लेकिन अगर ऐसा situation आएगा भी तो आज विल स्योर कि यह 5 साल बाद देखने को मिलेगा पान साल से पहले ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलेगा ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें तो आती है य इंकम जो है वह पीये के फर्म में 8 डॉलर आपको 8 परसेंट आपको इंकम मिल जाता है ठीक है अगर हम बात करें तो दोस्तों है नेक्स्ट है इंडारेक्ट इंकम आप देखे अब आगया यहां पर इंडारेक्ट जिसको आप लेवेल इंकम भी कहते हैं इंडारेक्ट इंकम भी प्रवाइड करती है जिसमें से सबसे पहला आपका 3%, 2%, 1%, 1%, 1% और 1% चलिए नेक्स्ट की अगर हम बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट है यहां पे बाइनिरी इंकम मैंने क्या बोला था सब कुछ इंकलिवडेड है यहां पर आपको बाइनिरी इंकम जो है वो तीन बी-पी के ऊपर आपको 40% का बाइनरी मिलता है अगर मैं इसको अधर भासा में बता हूँ तो आपको इसको आप यह कह सकते हैं कि यहां पर आपका पैकेज बिंदर के अंदर है तो आमका जो बाइनिरी इंकम два नाarna परेंट को मिलने वाला है इंट्रमीडियर के अंदर अगर है तो आपको जो है बाइनरी इंकम 9% मिले वाला यदि आपका पैकेज जिल्फ का जो पैकेज है वह अगर एडवांस के अंदर है तो आपको यहां पर 10% इंकम देखने को मिलने वाला है आज आप आप यहां तक समझ गया हूं दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा है मैं आपो थोरा सा समय तो आपको सब्केज यहां पड़ेगा उसके लिए आपको क्या करना होगा जो यानी अगर हम बात करें तो यहां के एक डॉल्र की बिजने शहाता है तो आप यहांวกर रहें जितने भी बंदे लगे यहां शुक्त देखें यहां पर यहां पर ज sjoh लेवल वन अलग सिस्टम है यहां पर यह victorious और हडिये जो बंदा इसने जो किसी को जोरा यह हुआ आपका तो लेवल वान के अंदर जितने भी आपका इंवेस्टर होगा उसका डेली का इंकम का आपको मिलेगा कितना तीन परसेंट यहाप अब तक समझ में आ गई होगी नेक्स के अगराम बात करें तो दोस्तो यहां पर आ है क्विक एस्टर्ट बोनस ग् questi के चाथ है इसको कह सकते हैं ताकि जो नए लोग हैं जिसको काम करने में मज़ा ज़ाए क्वी कैलिस आपको दोस्तों ये लिम्टेव के लिए के लुए है सिर्फ और शुरुवात के एक महीने के लिए ठीक है सुरुवात के एक महिने तक आपको मिलेगा क्या होता है दोस्तों कि यदि आप जॉइन किया है और जॉइनिंग डेट से फाइव डेज के अंदर यदि आप अपने लेफ्ट और राइट में दो बंदे को लगा देते हैं तो आपका यहां पर बाइनरी एक्टिव हो जाता है तो फिर अब इ यानि 12 परसेंट का आपको इंकम देखने को मिलेगा कई ने कई यहां पर देख सकते हैं 30 दिन के लिए यह चीज़े वैलिड है 30 दिन बाद यह लाइफ में आपको एक बारी मिलेगा शुरुवात के 30 दिन जितना आप बनाना चाहों बना सकते हो यह आपके हाथ में आपको समझ में आ गया होगा और इस चीज को लेगर कि आप किलियर होंगे मुझे नहीं लगता है कि यहां तक आपको समझने में कोई तकलीफ आई होगी और आई भी होगी तो भाई आप कमेंट में बता सकते हैं या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा सारा डिटेल दिया तो नेक्स यहां पर आता है टीटी बोनस यह भी आपको कंपनी कहीं कहीं शुरुवात के एक महीने के लिए ही देती है लाइफ में आपको एक बार ही मिलने वाली है यहां पर टीटी अपका बनते है उसको आप समझे जैसे आपने जोईन किया और आपने अपने लेट और र 50 डॉलर ऐसे ही बिना कुछ किये डारेक्टिंग मिलेगा वह अलग मिलेगा कुई के स्टर्ट मिला वह अलग मिला ठीक है उसके बाद 50 डॉलर आपको मिलेगा ठीक है तो सुरवात कि एक महीने आपके पास पूरा भरपूर समय होता है चितना चाहिए उतना आपकर सकते हैं चलिए यहाँ बात करें दोस्तों काफी समय हो चुगा है और मैं खुद हैं पर चुका हूं अब तो आम इसको सोट में खिशते हैं अगर में आपको क्वालिफाई करने के लिए आपके पास एक हजर बीप यानि 5000 डॉलर का जब आप लेट और राइट का आपका बिजनेस हो जाता है तो आप बन जाते हैं ब्रोंज और आपको यहां पे कुछ नहीं बस एक पीन मिलता है एक लोगो आपको मिल जाता है यहां पर जो है आपका बेड्रॉल का लिमिट बढ़ जाता है 12500 का जब आपका बिजनेस हो जाता है तो आप बन जाते हैं सिल्वर और आपको यहां पी यहां पी ले सकता है जब दुबय जाऊंगा वहां पे तो यहां पर 100 डॉलर को आप क्लेम कर सकते हैं देखिए इस परकार से जो है क्लेम का उप्सन आता है जहां से आप क्लेम कर सकते हैं तो यहां पर नेक्स्ट को समघ लिजिए नेक्स्टापका आता है वह गोल्ड की अंदर अगर आप बात करेंगे ne यहां पर यहां शरिए यहां आइपाड लने सकते हैं या ऌप 400 400 डॉलर का reward ले सकते हैं तो मैंने इसवार जो है मैंने पीट लेने के लिए मैंने 400 का क्लेम कर सकते हैं को आप या 400 डॉलर ले सकते हैं या हो जाता है बाइनरी एक्टीव होने चाहिए दोनों तरफ मतलब आपने उसमेंस कोई किसी का आप होने चाहिए दोनों तरफ चलिए नेक्स की अगर हम बात करें नेक्स एस्टीमेंट आता है दोस्तों यहां पे वह है प्लैटीनम जो मैं मेरा नेक्स टार्गेट है और बहुत जल्द आप लोगों का आशिरवाद दुलार रहा तो बहुत जल्द हम इसको क्वालिफाई करने है दो यहां पर आपका जो requirement required बिजनेस है वह है वह है 15 000 बीप यानी यहां पी अगर हम बात करें तो तो यहां पर लगभा के 75 0000 डालर का रिकॉर्ट होगी और आप अगर प्लैटनियम बनते हैं तो आपको मिलेगा 800 डॉलर का reward ले सकते हैं या आपको iPhone जो निवली होगा व आप जो रिक्वार्मेंट है वह 40,000 का है यहां से आपको मिल सकता है 1500 डॉलर का रिवार्ड या आप एक ले सकते हैं मैक बुक डेली का जो बिडॉल लिमिट है वह 4000 डॉलर का बन जाता है आपको यहां तक क्लियर होंगे और समझ गए होंगे वांकि अगर हम बात करें यहां प यहां प्रिक्वार्मेंट होगी आप को अब यहां पाइंट और यहन पर यहां पर हम बात करें हैं नेस्टर रहांकि तो नेक्स कि आता है आपका नेक्स जो है रूबी के अंदर जो आपको कुई यहां पे हाइं इसको हो यहाँ से या र रोपर सकते हैं यहाँ पर तेक सकते हैं यहां पर念 इसमें अधर आपको षूरत वील देखने क aan आप यहाँ जाएगा आप चले घ्ले देखं ले वह तो नेक्स्ट यहां पर परसिटेंट का परसिटेंट में आपको रिकोर्मेंट होगी वह इतने बीस Wallace चैनल आपम सकते हैं और यहां पожно trader मिलने वाली है वह पांच management system आने वाला है games आने वाला है nft आने वाला है travel आने वाला है ठीक है यहाँ यहाँ पर आपको समझ भी गया होंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है कि this is not just another day it is another chance to make your dream come true दोस्तों आप को कैसा लगा काफी समय मैं ले चुका हूँ वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बता सकते हैं और यदि आप इस प्लान को ले करके इंट्रेस्टेड हो या आपके मन में अगर कोई सवाल हो डाउट हो तो आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन के माध्यम से और मुसे बात कर सकते हैं जो भी सवाल है उसका आप पूछ सकते हैं अब आपको अच्छा लगा होगा मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय बारत धन्यबाद